जय माँ इंद्राक्षी, जय अम्बे। इंद्राक्षी धाम में दर्शकों आप सभी का हम हार्दिक स्वागत करते हैं। आज के दिन जिन जातकों का जन्मदिवस है, मैरिज एनिवर्सरी है, उन सभी को हमारी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं। देखिएगा, छोटा सा अंक है, पहले भी हमने बोला है इसके ऊपर कि हम घर में जब पूजा पाठ करते हैं प्रतिदिन के हिसाब से तो हम कितने दीप जलाएं। अमूमन कई बार हम बहुत सारे देवी देवताओं की पूजा करते हैं। सोमवार आता है तो शिव जी की पूजा के साथ साथ हम अन्य अपनी दैनिक पूजा भी करते हैं। मंगल आता है तो हनुमान जी की पूजा भी करते हैं। कई बार सुंदरकांड पढ़ने को भी मन करता है। तो कई बार हमारा ये मन भ्रमित हो जाता है कि हम हनुमान जी के लिए अलग दीप जलाएं, शंकर जी के लिए अलग दी, दीप जलाएं या गुरुदेव के लिए अलग दीप जलाएं। इस प्रकार की शंका हो सकता है किसी के मन में हो, तो आज का ये कार्यक्रम उस सभी शंकाओं का निवारण करने वाला है। आइए पहले आज का हम पंचांग बताएं। 14 दिसंबर सन 2023, दिन बृहस्पतिवार, संवत 2080, मार्गशीर्ष कृष्ण पक्ष, तिथि द्वितीया, नक्षत्र मूल, राहु काल 1:30 से 3, दिशा शूल दक्षिण दिशा। मूल नक्षत्र में भी जिन जातकों का जन्म होता है वो गणमूल नक्षत्र की श्रेणी में आते हैं। ऐसे बच्चों की गणमूल शांति करा देनी चाहिए। अब देखो, प्रतिदिन के हिसाब से सभी पूजन करते हैं। कोई कोई ऐसे भी हैं जो बेचारे किस कभी कर लिया कभी नहीं कर लिया, हर तरह की दुनिया है। और ऐसे भी लोग हैं जो बिना दीप जलाए भी पूजन करते हैं। हर तरह से बात है, मानस दीप भी जलाते हैं, मानस पूजन भी करते हैं। अब जब हम प्रतिदिन की पूजा करते हैं, प्रतिदिन की पूजा में जिन्होंने गुरु धारण कर रखे हैं, गुरु बना रखे हैं, तो वो गुरु पूजन भी करते हैं। प्रतिदिन के हिसाब से जो उन्हें मंत्र मिले हैं उन मंत्रों का भी पूजन करते हैं। और कई बार हम कहीं से दीक्षित हैं या नहीं, हम अपने मन से भी कुछ पूजाएं करते हैं। हमें किसी ने बताया नहीं है, लेकिन कुछ पूजा हमारे मन को भाती है। जैसे मिसाल के तौर पर बहुत लोग प्रतिदिन शिव पुराण पढ़ते हैं, कुछ लोग प्रतिदिन के हिसाब से दुर्गा कवच भी कर लेते हैं, कुछ लोग शिव चालीसा, हनुमान चालीसा, राम रक्षा स्तोत्र, आदित्य हृदय स्तोत्र, अपने अपने हिसाब से बहुत कुछ सभी लोग करने का प्रयास करते हैं और कोई बुराई भी नहीं है। भगवान का नाम जितना जपा जा सके उतनी अच्छी बात है। लेकिन गुरु से बंधने के बाद हम गुरु मंत्र या जो भी गुरु ने जिस देवी देवता का आपको मंत्र दिया है उसके प्रति प्रीति ज़्यादा जगाइए, उसके प्रति अनुराग ज़्यादा रखिए, उसके प्रति ध्यान श्रेष्ठता ज़्यादा रखिए। अब ऐसा नहीं है दूसरों के प्रति कम रखिए ना, सबके प्रति ज़्यादा रखिए। भाव जो गुरु मंत्र आपको मिला है उसको मुख्य रूप से जरूर ज़्यादा से ज़्यादा करने का प्रयास करना चाहिए। अब जैसे आपको देवी मंत्र मिला है तो भगवती की साधना आपको ज़्यादा से ज़्यादा करनी चाहिए और देवी देवताओं के अपेक्षा उनकी खूब करिए, लेकिन जो आपको गुरु मंत्र भगवान कृष्ण का मिला है, राम का मिला है, श्याम का मिला है, देवी मंत्र मिला है, तो जो मंत्र आपको गुरु मंत्र के रूप में मिले उस पर पूरा फोकस ज़्यादा करना चाहिए। भाव मेरा ये है, और उसको करना ही करना चाहिए, छोड़ना नहीं चाहिए। अब आगे बढ़ो। अब ऐसी स्थिति में गुरु दीक्षा का मंत्र हुआ, गुरु मंत्र हुआ, और जिस चीज़ को या जिस मंत्र को, जिस देवी देवता को हम लंबे समय से ध्यान रहे हैं, अब उनका भी हम मंत्र नहीं छोड़ सकते, उनका भी मन करता है हम चलो एक माला कर लें या दो मिनट कर लें। अब वहाँ जब हम दीप जलाते हैं, हमने दीप जलाया तो मन में अब ये सवाल उठता है, ये दीप क्या शंकर जी के लिए जलाया मैंने, ये दीप क्या मैंने राम जी के लिए जलाया, ये दीप क्या मैंने जो मेरा मूल मंत्र है, गुरु मंत्र है, मैंने उनके निमित्त जलाया। तो देखो बेटा, कहीं कुछ घबराने की बात नहीं होती है। जब हम भक्ति करें, पूजा पाठ करें, तो एक ही दीप जलाएं। बहुत सारे दीप जलाने की आवश्यकता नहीं है कि आप राम जी के लिए अलग दीप जला रहे हैं, हनुमान जी के लिए अलग दीप जला रहे हैं, गुरु जी के लिए अलग दीप जला रहे हैं। नहीं, एक ही दीप जलाइए। और उसी दीप को जलाने के बाद जब आप पंचोपचार आपसे पूजन आता है, पंचोपचार कुछ नहीं होता, जैसे धूप, दीप, चावल, जल, फूल भगवान को चढ़ाना होता है, पांच चीज़ें पंचोपचार। षोडशोपचार सोलह प्रकार की वस्तुएं, सोलह प्रकार की चीज़ें, उसमें तो जल ज़्यादा है, है ना। सबसे पहले बैठने का भगवान को आसन देते हैं, मैं आसनम समर्पयामि, पैर धुलाते हैं, पाद्यम समर्पयामि, फिर जल, अर्घ्यम समर्पयामि, आचमनम समर्पयामि, स्नान, स्नान समर्पयामि, चार पांच चीज़ें तो जल की हो गई। फिर वस्त्र, यज्ञोपवीत, धूप, दीप, फूल, चावल, मिष्ठान, ये सारा मिला करके सोलह प्रकार से इसे षोडशोपचार पूजन कहते हैं। हमारे पुराने एपिसोड में मिल जाएंगी सारी बातें। आपसे ये भी ना हो, आपके पास फूल है, चावल है, मिष्ठान है, है ना, जल तो सबके पास होता ही रखा हुआ पंचपात्र में। आप सबसे पहले जल चढ़ा दीजिए, थोड़ा फूल चावल चढ़ा दीजिए, धूप दीप का भगवान को इशारा कर दीजिए, फूल चावल चढ़ा दीजिए, और कोई मिष्ठान प्रतिदिन के हिसाब से ड्राई फ्रूट वगैरह रख लीजिए, वो भगवान को चढ़ा दीजिए। और उसी के साथ साथ एक काम और करिए आप, जो आपने दीप जलाया है उसी दीप का इशारा सभी देवी देवताओं की तरफ कर देना चाहिए। उसी दीप का इशारा, आपको अलग से कोई तीन चार प्रकार के दीप जलाने की आवश्यकता नहीं है। एक ही दीप सब पहले गुरुदेव की तरफ उसको ऐसे कर दीजिएगा, फिर बाकी जो भी आपके इष्ट हैं, जिन्हें आप ज़्यादा मानते हैं, जो आपके इष्ट हैं, उनकी तरफ इशारा कर दीजिए। बाकी जो भी आपने घर में और अन्य फ़ोटो रखी हैं, सभी की तरफ उस दीप का, वहीं रखे रखे दीप का इशारा कर दीजिए।
अब आप आरती करते हैं, बहुत लोग आरती के लिए अलग दीप जला लेते हैं, वो आपका मन है, वो आप कर सकते हैं, नहीं तो उसी दीप को उठा करके तश्तरी में रख के आरती कर सकते हैं, प्लेट में रख के। और यदि आपने एक छोटा सा अलग दीप जलाना है, आप अलग दीप जला सकते हैं। और यदि दीप नहीं भी उठाना, दीप वहीं रखा रहने दीजिए, आरती गा लीजिए और बाद में दीप उठा करके थोड़ा सा उस पर जल घुमा करके वो ही दीप का इशारा सभी देवी देवताओं की तरफ कर दीजिए, ये भी हो सकता है। नहीं तो और एक सरल तरीका बताता हूँ, जो दीप जलाया है उस दीप को वहीं रहने दीजिए, आरती के उपरांत उसी दीप रखे हुए दीप का सर चहूँ और इशारा कर दीजिए, थोड़ा सा प्रतिदिन कपूर जला लिया करें, सबसे तरीका अच्छा है। कर्पूर गौरम करुणावतारम संसार सारम भुजगेंद्रहारम पढ़ लिया, आता है तो पढ़ लो, नहीं तो कपूर जला करके थोड़ा बाद में कपूर के जल घुमा करके एक तरफ डाल दें, ताकि कोई कीट पतंग का उसमें आभास ना हो, उसकी शुद्धि के लिए जल एक तरफ डाल करके थोड़ा सा, और उसी कपूर कपूरदानी से जो जलता हुआ कपूर है चहु और भगवान की तरफ इशारा करके बाद में स्वयं भी उस कपूर की ही जोत ले लिया करें। बस तो ध्यान रखें, भक्ति के लिए पूजा के लिए वैसे तो मन का दीप जले सबसे श्रेष्ठ है, लेकिन यदि आप दीप जला रहे हैं तो आप एक ही दीप जलाइए, अनेकों प्रकार के दीप जलाने की आवश्यकता नहीं है। दीपावली वगैरह जो हमारे होते हैं वो अलग तरीके के पर्व होते हैं, उसमें अलग दीपों का विधान है, वो भी एक रात्रि के लिए, प्रतिदिन के लिए नहीं होता है। ठीक है, समझ में सबको बात आ गई। अब एपिसोड बड़ा हो जाएगा। दीप किस चीज़ का जलाएं? जैसे चांदी का सबसे अच्छा होता है, पीतल का बहुत अच्छा होता है, चांदी, पीतल, तांबा, तांबे का भी दीप जला सकते हैं, तांबे में भी घी जला सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और नहीं तो मिट्टी का दीप भी आप लोग जला सकते हैं। अब इसके साथ साथ एक चीज़ और सुन लें, कई बार आपके मन में होता है हम उसमें घी यूज करें या उसमें हम क्या यूज करें। देखो भाई, अपनी अपनी पॉकेट अलाउ करती है, जो चीज़ शुद्ध मिल जाए, घी मिल जाए तो घी यूज कर लें, नहीं तो मीठा तेल, जिस मीठे तेल को क्या कहते हैं, तिल का तेल कहते हैं, तिल का तेल आप अपनी भक्ति में पूजा पाठ में प्रयोग में ला सकते हैं। बस तो ये ध्यान रखें, नहीं तो देसी घी तो सर्वसुलभ मिल ही जाता है और देखो पॉकेट अलाउ नहीं करती, तो भगवान तो कहते हैं कि बेटा मेरा केवल मानस पूजन कर लीजिएगा। कभी मैं मानस पूजन की आपको पूरी विधि बताऊंगा, उस तरीके से भी कर सकते हैं। मानस पूजन में धूप दीप फल फूल किसी चीज़ की आवश्यकता नहीं होती है, सिर्फ मानसिक भावना से भगवान को दीप अर्पण किया जाता है, फूल चावल अर्पण किया जाता है, मानस पूजन किया जाता है। कभी फिर बताएंगे। तो बाकी बेटा एक ही दीप बहुत है, और जो भी आपके पास सुलभ हो जाए, देसी घी हो जाए, मीठा तेल हो जाए, और यदि मीठा तेल भी आपको सुलभ ना हो सके तो फिर कड़वा तेल, जिसे कहते हैं सरसों का तेल। बहुत लोग कहते हैं सरसों का तेल जलाना ऐसा है वैसा है, नहीं, ऐसी बात नहीं है। पहले जब सरसों के तेल का प्रचलन था, सरसों सरसों के तेल के ही दीप जला करते थे, देसी घी के और सरसों के तेल के। तो आपको जैसी सुविधा लगे, लेकिन जो भी जलाएं शुद्ध हो, अच्छी स्थान से लिया गया हो या घर का हो तो ज़्यादा अच्छा रहता है। और भगवान तो भगवान हैं, वो भावनाओं से प्रसन्न होते हैं, आपकी निष्ठा से प्रसन्न होते हैं, आपकी भक्ति से प्रसन्न होते हैं, आपकी श्रद्धा से प्रसन्न होते हैं, न कि घी तेल से, है ना। घी तेल तो वो हमें स्वयं प्रदान करने वाले देवता हैं। आइए, समय हो चला आज की ध्यान साधना का, जुड़ते हैं आज की ध्यान साधना में भगवान श्री राम से।
ॐ रामो राजमणि सदा विजयते, रामं रमेशं भजे। रामेण विहता निशाचरचमू रामाय तस्मै नमः। रामा नास्ति परायणं परतरं रामस्य दासोऽम्यहम्। रामे चित्तलया सदा भवतु मे भो राम मामुद्धर। राम रामेति रामेति रमे रामे मनोरमे सहस्रनाम तत्तुल्यं राम नाम वरानने। आदो राम तपोवनं दिगमनं हत्वा मृगं काञ्चनं वैदेहीहरणं जटायुमरणं सुग्रीवसंवासनं बाले निग्रहणं समुद्रतरणं लङ्कापुरे दाहनं पश्चाद्रावणकुम्भकर्णहननम् एतद्धि रामायणम्। एतद्धि रामायणम्।
कवच बना लें, ध्यान करें, राम जी का शुभ आशीष हम सबके ऊपर बरस रहा है। ओम बोलते हुए नेत्र खोलें, सामान्य हो जाए। देखो साधकों, प्रतिदिन एक संदेश दिया जा रहा है कि दीक्षा का क्रम प्रारंभ हो चुका है। जो भी साधक संस्थान से दीक्षा लेना चाहते हो वो अपना फ़ोन नंबर, नाम और कहाँ से बोल रहे हैं आप वो लिखा लिखा सकते हैं। और जिन साधकों ने दीक्षा पहले ली है संस्थान से, हम लोगों से, हमसे पहले दीक्षा ली गई है, संस्थान से ली है, तो वो साधक अपना एक बार दोबारा से मोबाइल नंबर, नाम और कहाँ से हैं ये ज़रूर नोट करा दीजिएगा। नया रिकॉर्ड बनाया जा रहा है। और इसके अगला संदेश, क्योंकि आप बोर मत होइए, रोज़ रोज़ एक ही संदेश देना पड़ रहा है, ज़रूरी भी है क्योंकि रोज़ रोज़ हज़ारों लोग नए भी जुड़ते हैं, इसलिए नया संदेश रोज़ रोज़ वही संदेश देना पड़ता है। अब पुराने जो लोग हैं वो अपना नाम नंबर लिखवा दें। नए लोगों को दीक्षा सेट सभी को पीडीएफ फाइल के रूप में भेजा जा रहा है। जिनको ना मिला हो पेशेंस रखें, सभी को मिलने वाला है। 22 तारीख से, 22 दिसंबर से मोक्षदा एकादशी से आप लोग अपनी ये साधना प्रारंभ करेंगे। लेकिन हमारी आपसे प्रार्थना है, आप उसका प्रिंट आउट जरूर निकलवा लीजिएगा। जो बिल्कुल रूरल एरियाज से हैं, ग्रामीण आंचल से हैं, जहां ऐसी सुविधाएं नहीं है प्रिंट आउट निकलवाने की, वो मजबूरी है, बात अलग है। नहीं तो आपके आसपास का कोई बच्चा बालक शहर पढ़ने जाता हो तो उनको वो पीडीएफ फाइल दे सकते हैं, उसका प्रिंट आउट चार पाँच रुपये में दस पंद्रह रुपया तक निकल जाता है, कोई बहुत महंगा इसमें खर्चा नहीं आता। मतलब कागज़ आपके हाथ में निकल करके आ जाता है देसी भाषा में, और सामने रखी हुई एक कागज़ पुस्तिका नुमा से आप पढ़ेंगे तो ज़्यादा उसमें शुद्धता रहती है, सरलता रहती है। मोबाइल से देख देख करके किसी चीज़ को पढ़ना बहुत अच्छा नहीं माना जाता, बीच में कई बार फ़ोन भी आ जाता है, उसकी लाइट भी बंद हो जाती है, तो वो ठीक नहीं है तरीका। अगर वास्तव में आप दीक्षा से जुड़े हैं, भगवान से जुड़े हैं, तो ये प्रिंट आउट आप 22 तारीख तक ज़रूर अपना अपना सभी लोग निकलवा लें। इसके लिए एक छोटी सी वीडियो बनाने वाले हैं, उसमें थोड़ा सा और तौर तरीका आपको दीक्षा के मंत्रों का हम लोग बता देंगे। नए साधक जो दीक्षा लेना चाहते हैं या जिसने कहीं से भी कोई दीक्षा ले रखी है और उसका मन है कि हम इंद्राक्षी संस्थान से, धाम से जुड़ें, हम भी दीक्षा लें, तो आप दीक्षा ले सकते हैं, कोई पाप नहीं लगता, कोई किसी प्रकार का दोष नहीं लगता। और एक बहुत बड़ा संदेश, हम आगे अपने जितने भी हमारे शिष्य जुड़ते जा रहे हैं, हम एक बहुत बड़ा कार्य आप सबसे करवाना चाहते हैं। ऐसे भी बहुत हमारे शिष्य हैं जिन्होंने दीक्षा नहीं ली है, लेकिन वो बहुत हमें अच्छे से सुनते हैं, समझते हैं, हमसे जुड़े हुए हैं, तो बहुत अच्छी बात है। आप सबकी एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी अब बनने वाली है। 10 मिनट के अंडर अंडर हम एक विशेष साधना देने वाले हैं, लेकिन प्रार्थना कम से कम 11, 21, 51, 31 लोगों को उसमें जोड़ने का प्रयास करें। अभी से अपने मन में कागज़ पर एक लिस्ट बना लें कि इस साधना से इस बार हम इतने लोगों को जरूर जोड़ेंगे। ठीक है, चलिए, समय आज का बहुत आप सबका लिया हमने, बस ऐसी ही हमारी सारी बातें ध्यान से सुनते रहिए। और जो भी आपके मन में साधना मार्ग को लेकर के कन्फ्यूज़न हो, आपको कोई भ्रमित होते हो या कोई घबराहट होती हो, उसके लिए आप हमें कमेंट्स लिख दिया करें अपने अच्छे अच्छे सवाल।
हम ज़रूर अपने इस कार्यक्रम में उनको शामिल करने का प्रयास करेंगे। गायत्री मंत्र को लेकर के पहले बहुत ऐसे क्वेश्चन आते थे, क्या गायत्री मंत्र हम बोल के पढ़ सकते हैं, क्या महिलाएं गायत्री मंत्र पढ़ सकती हैं? तो हमने सबको आंसर दिया, कोई डर नहीं है, महिलाएं गायत्री मंत्र पढ़ सकती हैं, बिना दीक्षा के भी आप गायत्री मंत्र पढ़ सकते हैं, क्योंकि आप कोई बहुत बड़ा अनुष्ठान नहीं कर रहे हैं। क्या हम स्कूल के प्रांगण में गायत्री मंत्र नहीं पढ़ते थे? क्या हम किसी भी ऐसे स्थान पर जाते हैं वहाँ गायत्री मंत्र नहीं पढ़ते हैं? तो बेटा गायत्री मंत्र पढ़ने में किसी प्रकार का कोई ना महिलाओं को भय है ना बच्चों का भय है। और देखो बाकी आपके मन का संदेह है, संदेह दूर करना बड़ा मुश्किल कार्य है। इसलिए गायत्री सर्वसुलभ है, एक भगवान से एक नेक प्रार्थना है, शुभ प्रार्थना है, इसको कोई भी कर सकता है। और गायत्री मंत्र ऐसा मंत्र है, ये किसी धर्म की जंजीरों में जकड़ा हुआ मंत्र नहीं है। सद्बुद्धि की कामना की प्रेरणा और प्रार्थना कोई भी मानव कर सकता है। ठीक है, चलिए आप स्वस्थ रहें, सुखी रहें, इन्हीं शुभकामनाओं के साथ हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। जय जय अम्बे।
भगवान से जुड़ो और भगवान को से जुड़ने का जरिया आपने बताया, बहुत अच्छा लगा, बहुत धन्यवाद। और सनातन धर्म को जिंदा रखने के लिए आप जो प्रयास कर रहे हैं बहुत सराहनीय है। हम लोग को मौका मिला है, हम लोग भाग्यशाली हैं जो आपके करीब आने का हम लोग को मौका मिला है।
किसी भी समस्या के समाधान के लिए मिले प्रसिद्ध hasth rekha एवं vastu विशेषज्ञ प्रोफेसर धर्मेंद्र शर्मा जी से। नोट: शिविर में भाग लेने हेतु एवं व्यक्तिगत रूप से मिलने के लिए कॉल करने का समय सुबह 10 बजे से शाम 6 बजे तक। हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।